आपने स्नेक वाइन के बारे में तो सुना होगा, पर आपको पता है कि स्नेक वाइन बनती कैसे है। चलिए जानते हैं, स्नेक वाइन बनाने के लिए सबसे पहले जिन्दा सांप को पकड़ कर 3-4 दिनों तक भूखा रखा जाता है। फिर एक जार में राइस वाइन डाल कर उस सांप को भी उसमें डाल दिया जाता है। और भूख के कारण वो सांप उस वाइन को पीने लगता है। पीने के बाद उसे उल्टिया होती है और ये माना जाता है कि उन उल्टिया में इसके शरीर से सारा कच्रा और गंदगी निकल जाती है। फिर जिन्दा सांप को बाहर निकाल कर दुसरे वाइन में राइस वाइन के साथ 4-6 महीनों तक रखा जाता है। धीरे धीरे सांप उस वाइन को पी कर मर जाता है और ऐसा माना जाता है कि सांप का जहर आलकोहोल की वजह से खत्म हो जाता है और स्नेक वाइन बनके तयार हो जाती है। फिर कुछ लोग इसे पीते हैं।